नमस्क्रा मित्रों आपका स्वागत है मेरे चनल हो मारूप पर मित्रों यंत्रों के बारे में बता रहा हूँ और आप काफी से पसंद दिकर था हम इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं तो आज मैं आपको किनी दो विशेश नर नारी लड़का लड़का नहीं लड़की लड़का या उरुष और नारी कोई से भी दो हो उनके बीच जगड़ा करने का यंत्र बता रहा हूँ इस विद्शन यंत्र कहते हैं जगड़ा करवाने का आपके पास एक समुचित करना है तो आप इसका समाल कर सकते हैं पूरा यह अंत्र तो आप फोटो में देख दीजिएगा क्योंकि मैं दिखूंगा तो यहां बोल पे दी चमक पड़ती है कि दिखाई नहीं पड़ता है तो ऐसे जो डिटेल्ड है जो विस्तार से जिन में दिखना है बताना है वो मैं यह नहीं बताता ताकि आप उसे देखे समझ सकें जो मैं आपको पिक्चर या फोटो देता हूं बस कुछ चीज़ बता दे रहा हूं इसमें उपर ओम स्वाहा और नीचे ओम स्वाहा दिखना है और इसके बीच में ऊपर लड़के का नाम और नीचे लड़की का नाम है यह मुख्य बात है पूरा यंत्र बागी आपको मैं दिखाऊंगा और यह भी बताऊंगा कि इसे कैसे इस्तिमाल करना है चली पहले पूरा यंत्र देखे और यह देखे पूरा यंत्र यह है इसको अच्छी दर देख लिए अब मैं इसको बताने बनाने और प्रयोक करने की बताऊंगा तो देख लिए मित्रोड़ें तो आपने इसे कैसे बनाए जाएगा और कैसे प्रियों के इसको लिखना किस पर है भोज पत्र पर लिखना कि स्याही से है कुमकुम जो और चीजे बताई गई है जिनकी शर्त है उनमें वही इस्तेमाल करना है जिन चीजों में कोई शर्त नहीं है उनमें मन्चाहा माध्यम इस्तिमाल कर सकते हैं तो कलम आप कोई सीवी ले सकते हैं लेकिन जब आप इसे अंत्रकूल लिखें तब आपको एक शब्द नहीं बोलना है अपने थारे मुबाइल वगएरा बंद कर दिये बिल्कुल एकान में कोई समय आपको आवाज नहीं लगाए बिल्कुल मान होना चाहिए आपका मूँ बिल्कुल मान होना चाहिए इस बीच में कोई भी आपको एड्रस न करें कोई भी आपको संबोधित न करें आपको कोई फोन ना है बिल्कुल पिंड रॉप साइलेंस कहते हैं इसे वो सन्नाटा वो शाम्ति होनी चाहिए इस यंद्र को लिखते समय इसको लिखनी है भोजपतबर गुरुजण और कुमपुम किस्याई से इससे पहले आपको एक और थोड़ी सी त्यारी करनी होगी नदी किनारे की मिट्टी ले रही है और नदी किनारे की मिट्टी लाकर उससे गणपती बनाई है गणपती का मतलब गणेश जी आपको बनाने है उस मिट्टी से अब आप कहेंगे हमारी तो कोई मूर्ती कला तो इतनी अच्छी है तो गणपती जितने आप से अच्छे बन सक कोई बिल्कुल गणपती जैसे ही बने जितने आप से अच्छे बन सके आप चाहें तो पहले इसको प्रेयोग करने से पहले चार-चे बार खुब सारी मिट्टी लिया है और चार-चे बार प्रेक्टिस कर लें जितना अच्छा आप बना सकते हैं उस गणपती को बना के यंत् लिखा गणपती की मिट्टी बना यह अंत्र रेखने के बाद मिट्टी से गणपती की मूर्ती बनाए उस पर इस इंत्र को चढ़ा दिया कि यह अंत्र चढ़ा दिए जब आप मिट्टी से मूर्ती बना देंगी उसके बाद आपको इस मूर्ती को गाय के दूर्ट से इसना इसे इस्नाथ मत कराईगा, कि मित्ती सारी बहए जाए, मूरती सारी बहए जाए, इस्नाथ कम अब कैल के गाय का दूज उस पे टक्के। जहां तक उसके पूरी दोप नहीं लेकिन जहां तक और पूरी मूरती musi पर गाय का डूज जीने हिस्से में संभव उतने हिस्ते में लग जाए इस रांग कराए फिर फल फूल धूप दीप लड़ू इन सबसे गणेश जी की पूजा करिए फल फूल धूप दीप और लड़ू के बिना तो बात रहेगी नहीं कि लड़ू तो गणेश जी को बहुत पसंद है तो लड़ू इन से आप इनकी पासना कीजिए इन गणेश जी जी आपने स्वयम बनाएं जिसमें आपकी कामना वास करती है अपने दिल से बनाएं तो बहुत ज्यादा इस यंत्र कासर बढ़ जाता है इनकी आप पूजा करिए ये पूजा करके आपको ये सारा समान एक मिट्टी के पात्र में रखती है यानि उगणेश जी की मूर्ती वह यंत्र फूल फल पूल जो आपने चबाए से वह मिट्टी के पात्र में रखती है नदी के किनारे जाईए और नदी के किनारे एक गड़ा खोदी चूटा से जिसमें पात्र पूरी तरह समागे उसके बाद इसके लिखिए अगोर दो बा उस मिट्टी में इस पात्र को दबा के आ जाईए और आप जिन दो लोगों के बीच लड़ाई करवाना चाहते हैं ठोस कारणों से बिना वज़े नहीं सिर्फ शतुरता की वज़े से नहीं उनके बीच में लड़ाई हो जाएगी उनके बीच में लड़ाई हो जाएगी बह और उपाजर। जो दिये होते हैं, उनकी हदें हाथी न्हीं होती हुए। फिलाल जिनकी हदें उन्हें आप कर सकते हैं। फेल में लेकृ मैं ज़िए नकील। अवह नलुग पर नमश्कर।